डिक्टेशन की गती हैं, शोशब प्रती मिनट, डिक्टेशन स्टार्ट हुआ, पांक सेकेंड बार, तब तक के लिए रेड़ी रहें। के मन में बड़ा संदे हैं, पेदा हुआ की इस चुनाव के बाद उनकी इस्तिती वेसी नहीं रहेगी, जो अब तक चली आती रही हैं, गरीबों और अमीरों के बीच में, अब तक जो बहुत बड़ा अंतर चला आ रहा था, उसको अब तेजी से दूर करनी का प्रियत्न किया जाएगा, च्रीमान में आपका बहुत आभारी हूँ, जो आपने सदन में चालू वर्षिप के बजट पर अपने विचार प्रकट करनी का अवसर दिया है, में इस बजट का समर्थन करना चाहता हूँ, च्रीमान में सबसे पहले अपने दल के नेता प्रधान मंत्री को इस बात के लिए बदाई देना चाहता हूँ, कि उनके नेत्रत्व में देश में कॉंग्रेस दल को इस पश्ट बहुमत मिला और इसके फल स्वरू यहां पर केंद्र में एक ऐसी सरकार का गठन हुआ, जो की देश में वास्तव में समाजबाद लाना चाहती है, में वित्मंत्र जी को इस बात के लिए बदाई देना चाहता हूँ, कि लोकसबा के मध्यावदी चुनाओं में जनता द्वारा कॉंग्रेस दल को जो आदेश दिया गया था, उन्हें इसमरण हैं, और वह तन मनधन से उसका पालन करना चाहते हैं, वह आदेश था देश में सामाजिक और आ भी भी बेकारी और बेरोजगारी को हटाने का और देश के जो पिछडे हुए हिस्से हैं, उनका पूरा विकास करनी का, साथ ही साथ इस बात का भी आदेश था कि देश के अंदर इस प्रकार की सामाजिक और आर्थिक बिवस्ता पेदा की जाएं, जिसके अंतरगत जनता श सके श्रीमान यह ठीक है कि देश में क्रशी के छित्र में उत्पादन में ब्रदी हुई है परन्तु इसके साथ ही साथ यह भी द्रश्टी में रखना चाहिए कि लागत में भी पूरी ब्रदी हुई है इसके लिए आउशक है कि सीचाई के साधन बढ़ाये जाएं और अधिक उन्नत बीजों का प्रियोग किया जाए आज क्रशकों को क्रशी के यंत्र मिलने में बहुत कठिनाई हो रही हैं जैसे छोटे छोटे ट्रेक्टरों का देश में बड़ा अभाव हैं उनके बनाने के लिए शिग्र नए कारखाने खोले जाएं जिससे क्रशकों को जल्द से जल ट्रेक्टर मिल सके देश तभी प्रगती करेगा हमारा ऐसा विश्वास है